हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इसे हम अपनी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। वैन वैन और रेंचो दोनों एक दूसरे से बात भी कर रहे होते हैं, साथ साथ पिक्स भी भेज रहे होते हैं कि हम क्या कर रहे हैं, क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, और फिर दोनों एक साथ मूवी भी देख रहे होते हैं। नेक्स्ट डे वैन वैन अपनी प्री इंटर्नशिप के लिए चली जाती है। वहाँ पर डॉक्टर उसे कहने लगती है कि तुमने इतने ज्यादा टास्क ले लिए हैं, तुम क्या कर लोगी, थक तो नहीं जाओगी। वैन वैन तो छुट्टियां लेने का सोची थी, इसलिए वो कहते हैं कि नहीं, मैं ये सब कर लूंगी। वैन वैन वहाँ के सारे काम करने लगते हैं, पर उसको रेंचो से बात करने का भी टाइम नहीं मिलता। जब बात करने लगती है तो उसका मोबाइल ऑफ हो जाता है। फिर वैन जब अपने रूम में रात में वापस आती है तो उसको बहुत ज्यादा नींद आ रही होती है, क्योंकि वो पूरे दिन की थकी होती है। और कह रही होती है कि मैंने मोबाइल चार्ज करके रेंचो को रिप्लाई देना है, वो मेरे बारे में परेशान हो रहा होगा, उसे मेरी फिक्र हो रही होगी। ये सब कह रही रही होती है तो कि वैन वैन सोई होती है, उसको काफी उठाती है पर वैन वैन नहीं उठती। और दूसरी तरफ रेंचो परेशान हो रहा होता है कि वैन वैन मुझे रिप्लाई क्यों नहीं कर रही। और सुबह में आकर शाओ वैन वैन को उठाने लगती है। वैन वैन जब टाइम देखती है तो वो जल्दी से भागती है क्योंकि वो लेट हो चुकी थी अपने प्री इंटर्नशिप में जाने से। वहाँ जब भागते भागते पहुंचती है तो उसको पहले डॉक्टर से बहुत डांट पड़ती है। जब वो एक वार्ड में होती है तब वहाँ पर एक पेशेंट की मॉम आकर उससे अपने बेटे के बारे में पूछने लगती है और उसको रिपोर्ट्स भी दिखाने लगती है, पर वैन वैन को समझ नहीं आ रहा होता कि मैं क्या बोलूं क्योंकि उसको पेशेंट के बारे में नहीं पता होता। वो कहने लगती है कि मुझे नहीं पता। तो उसकी मॉम कहती है कि तुमने ये डॉक्टर का कोट क्यों पहना है अगर तुम्हें नहीं पता। तो वैन वैन कहती है कि असल में मैं सुबह में लेट हो गई थी इसलिए मुझे उस पेशेंट के बारे में नहीं पता। वो काफी डांटने लगती है। तो इतने में डॉक्टर आ जाती हैं। डॉक्टर आकर उसे उसके बेटे के बारे में बताकर काफी रिलैक्स करती हैं और फिर वैन वैन को सेपरेट में जाकर डॉक्टर से बहुत डांट पड़ रही होती है। वो कहने लगती है कि अगर तुम उस पेशेंट को कुछ भी बोल देती, उसकी मॉम ने तो सच समझ लेना था ना। ये जो हमारे व्हाइट कलर के कोट है ना, इस पर लोग अंधा यकीन करते हैं। अगर हम एक भी बात गलत बोल देते हैं ना, उनके दिमाग में वो बात कंफर्म हो जाती है कि ऐसा ही होगा अगर उन्होंने ऐसा बोला है। मैं डॉक्टर की बातों को याद करते हुए काफी परेशान हो रही होती है और इतने में उसको रेंचो की कॉल आती है। रेंचो कहने लगता है कि मेरा वेट करो, ये कहकर कॉल कट कर देता है। वह सोचने लगती है कि क्या रेंचो वापस तो नहीं आ गया, आज तो मैं नहाई भी नहीं हूँ। इतने में रेंचो उसे मैसेज करके कहने लगता है कि दूसरी तरफ देखो। दूसरी तरफ देखने पर वहाँ की लाइट चल जाती है। ये देखकर वैन उसी तरफ जाने लगती है। चलते चलते उसको एक गिफ्ट मिलता है। फिर रेंचो उसको आगे जाने को कहता है। आगे जाकर भी उसको गिफ्ट मिलता है। फिर से रेंचो से कहने लगता है कि अब तुमने बीस कदम आगे जाना है। वो बीस कदम गिनते हुए वहाँ आगे तक जाने लगती है। तो आगे पहुंचकर भी उसको एक और गिफ्ट मिल जाता है। वैन सोची होती है कि रेंचो आया होगा। उसको एक जगह से लगता भी है कि रेंचो है। वो कहती है कि रेंचो मैंने तुम्हें देख लिया। उसके पीछे जाने लगती है पर पता लगता है कि आगे से पेनयी और शाओ है।
वह पूछने लगती है कि तुम दोनों यहाँ पर क्या कर रहे हो, तो फैनजी उसे सब कुछ बता देता है कि तुम्हारे लिए जो सरप्राइज अरेंज किया है ना, वो रेंचो ने हमसे करवाया है, वो तुम्हें सरप्राइज देना चाहता था। फिर वीडियो कॉल पे बात करते हुए रेंचो को थैंक्स कहने लगती है, मैं तुमसे एक बात कहना चाहती हूँ, मैं जब यहाँ हॉस्पिटल में इंटर्नशिप कर रही हूँ ना तो मैं बहुत बिजी होती हूँ और तुम भी बहुत बिजी होते हो, इसलिए हम दोनों को एक दूसरे को नहीं कहना चाहिए कि तुमने मुझसे बात नहीं की। जब हम दोनों बिजी हैं तो एक दूसरे के साथ अब कंप्रोमाइज करना होगा। रेंचो कहता है कि हाँ ठीक है, जिस चीज में तुम खुश हो उसी चीज में मैं भी खुश हूँ। और वैन दिखाई जाती है जो काफी काम से थक कर बाइक घूमते हुए रेंचो से बात कर रही होती है। रेंचो से बात करते हुए कहता है कि पीछे की तरफ मुड़ो। ये बात सुनकर वैन कहती है कि अब की बार तुम फिर से फैनजी के हाथों मुझे सरप्राइज देना चाहते हो ना। ये कहते हुए वो जब पीछे की तरफ देखती है तो देखती है कि रेंचो आया हुआ है, उससे जाकर जल्दी से गले लग जाती है। रेंचो कहने लगता है कि मुझे तो लगा था कि तुम बड़ी हो गई हो, पर तुम तो अभी भी बच्ची हो। मैं मैं कहती है कि मैं अभी बच्ची रहूंगी जब तक आसपास कोई नहीं होगा। और फिर रेंचो उसको घुमाने लगता है और साथ में उसको वही चॉकलेट वाला बॉक्स दिखाने लगता है कि ये तुमने मुझे फुल मंथ के लिए दिया था ना, तो बस एक ही रह गया है। तो वैन वैन उसे पकड़ के खाने लगती है और फिर रेंचो वैन वैन को ऐसे खाते देखकर उसे किस करने लगता है। नेक्स्ट डे वो तीनों एक स्क्रीन के आगे खड़े होते हैं। अभी पीछे से वैन कहने लगती है कि कोई मुझे भी बताएगा कि यहाँ पर क्या हो रहा है। तो वैन वैन बताने लगते हैं कि मेरी प्री इंटर्नशिप खत्म हो गई है तो हम वेकेशंस में कहीं जाने का सोच रहे हैं। फिर शिबाई भी वैंग से पूछने लगता है कि तुम्हें भी तो छुट्टियां हुई हुई है ना दो दिन की, तुम भी तो घूमने के लिए हमारे साथ चलो ना। वैन वैन ये सुनकर वैंग से कहने लगती है कि तुम्हारे पास ये अच्छा मौका है, तुम भी चलो, इसी बहाने तुम्हें पता लग जाएगा कि शिबाई तुम्हें लाइक भी करता है कि नहीं करता। ये बातें सुनकर वैंग भी जाने के लिए तैयार हो जाती है। वैन और रेंचो जब एयरपोर्ट पे पहुंचते हैं तो इतने में रेंचो के मॉम डैड पीछे से आ जाते हैं। वैन तो वैसे ही घबरा जाती है और जल्दी से आइसक्रीम को साफ करते हुए सीधे खड़ी हो जाती है। फिर रेंचो अपने मॉम डैड को बताने लगता है कि ये मेरी गर्लफ्रेंड वैन वैन है। वैन वैन भी उन्हें हेलो करने लगती है। इतना cute बिहेवियर देखकर रेंचो की मॉम कहने लगती है कि जैसे तुम्हारी आंट ने बताई थी ये तो उससे भी ज्यादा cute है। फिर कहती है कि चलो हम कहीं पर बातें वगैरह करते हैं। वो एक जगह बैठकर वैन से बातें करने लगते हैं। वैन जो नर्वस हुई होती है और उसकी लेग भी शेक कर रही होती है। ये देखकर रेंचो के डैड कहने लगते हैं कि वैन तुम्हें नर्वस होने की जरूरत नहीं है। पर इतने में आवाज आती है कि आपकी फ्लाइट अभी थोड़े टाइम में जाने वाली है। ये सुनकर रेंचो वैन के साथ से वहाँ से उठ जाता है। फिर दोबारा से अपने मॉम डैड के पास जाता है। एरोप्लेन में बैठने के बाद वैन कहते हैं कि मैं हॉरर मूवी देखने लगी हूँ। वो हॉरर मूवी देखने के लिए तो बैठ जाती है, पर उसको देखते हुए डर लग रहा होता है, ऐसा लग रहा होता है कि उसके पीछे से भी कोई भूत आ रहा है। पर रेंचो जब उसको बुला लेता है तो तब उसको यकीन आता है कि नहीं, मेरे पीछे कोई भी नहीं है। और जब वो होटल के बाहर पहुंचते हैं तो अब तुम्हें नींद आ रही है तो तुम्हें ऊपर जाके सोना चाहिए। वैन वैन डरते हुए अपने कमरे में जाती है। तभी दूसरी तरफ शिबाई और वैंग दिखाए जाते हैं जो यहाँ होटल में पहुँच चुके थे और वैन वैन दिखाई जाती है जिसके पेट में दर्द होने लगा था। तभी उसको चीख की आवाज आती है, उसकी वजह से वो काफी डर जाती है और रूम का डोर ओपन करने पर भी देख रही होती है, फिर भी वो डर रही होती है। जल्दी से रेंचो के रूम में चली जाती है। रेंचो को जाके कहने लगती है कि मेरे पेट में दर्द हो रहा है। रेंचो कहता है कि चलो हम हॉस्पिटल जाकर चेक करवाते हैं। मैं मैं कहती कि नहीं नहीं मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊंगी, बस थोड़ा सा आराम की जरूरत है, क्यों ना मैं तुम्हारे रूम में सो जाऊं और I swear मैं तुम्हें तंग नहीं करूंगी, मैं यहीं नीचे सो जाऊंगी और तुम ऊपर सो जाना। तभी वो साइड पर देखती है तो उसको लगता है कि वहाँ पर भी कोई भूत खड़ा हुआ है और दूसरी साइड पर देखती है तो उसको लगता है कि यहाँ पर भी कोई भूत खड़ा हुआ है। ये देखकर वो रेंचो को कहने लगती है कि प्लीज मुझे यहाँ पर सोने दो। रेंचो से कहता है कि हाँ तुम सो जाओ, तुम बल्कि बेड पर सो जाना, मैं कहीं नीचे सो जाऊंगा। पर वैन वैन को बेड पर लेट कर भी नींद नहीं आ रही होती क्योंकि वो काफी डरी होती है। रेंचो ये देखकर उसे अपने साथ हक करके सोने को कहता है और वैन वैन जब उसे हक करती है तो उसे सच में नींद आ जाती है। और दूसरी तरफ वैंग दिखाई जाती है जो शिबाई के रूम में ही सो गई थी, उठकर अपने आप को देखती है। जब वो बिल्कुल ठीक होती है तो शिबाई को आवाज देती है और कहती है कि एक तो मैं तुम्हारे साथ यहाँ पर सोई और तुमने मेरे कपड़े तक नहीं उतारे। वो कहता है कि नहीं मैंने सब कुछ करना था, पर जब मैंने तुम्हारे शूज वगैरह उतारे तो तुमने मुझे किक किया, इसलिए मुझे लगा कि तुम कहीं उठ ना जाओ और मैं तुम्हें बिल्कुल भी अनकंफर्टेबल नहीं करना चाहता था। वैंग तो उसकी बातें सुनकर वहां से जाने लगती है, पर सामने वाले रूम से ही वैन वैन भी रेंचो के साथ से निकल रही होती है। दोनों एक दूसरे को देखकर कहने लगती हैं कि तुम जैसा समझ रही हो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो वैंग कहते हैं कि तुम यहाँ पर कैसे? वैन वैन कहती है कि रात को मुझे किसी चीख की आवाज आई थी, इस वजह से मैं डर गई थी। दूसरी तरफ हमें वैंग का फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पर को बस कहीं पर जाकर सोना था और वो शिबाई के रूम में ही आकर लेट जाती है। शिबाई उसका मेकअप साफ करने लगता है तो टॉवल पर उसका मेकअप वाला फेस उस पर आ जाता है। ये देखकर तो वैसे शिबाई डर जाता है, जल्दी से सर्चिंग करने लगता है। तब उसको पता लगता है कि मेकअप को मेकअप रिमूवर से रिमूव करते हैं। वो उसका मेकअप मेकअप रिमूवर से रिमूव करने लगता है और फिर वो प्रेजेंट में दिखाए जाते हैं जहाँ चारों बैठकर इकट्ठे नाश्ता कर रहे होते हैं और हमारे दोनों लड़कों को ही नींद आ रही होती है क्योंकि दोनों ही रात में बिल्कुल सही से सो नहीं पाए थे। शिपाई पूछने लगता है कि रेंचू क्या हुआ है, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है, तुम रात में क्या ठीक से सोए नहीं थे? ये देखकर वैंग कहने लगती है कि वैन वैन तुम दोनों के दरमियान रात में क्या हुआ है? मैं मैं कहती कि कुछ भी नहीं हुआ, मैं तो सो गई थी और वैसे वो बेड बहुत नरम था, सुबह में जब उठी तो मैं बिल्कुल ठीक हो गई थी, मेरा पेट में दर्द था। रेंचो के साथ वैन वैन का फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पर वैन वैन हर थोड़े टाइम बाद रेंचो पर अपनी टांग ले आती थी और रेंचो उसे बार बार बस पीछे ही कर रहा था और लास्ट में तो वैन वैन ने हद ही कर दी थी, उसके ऊपर से ब्लैंकेट ही ले गई। फिर वो सब जब जा रहे होते हैं तो काफी ज्यादा ट्रैफिक जैम हुई होती है। ये देखकर वैन कहती है कि मैं तो यहाँ से जा रही हूँ और तुम सब के लिए एडवांस में टिकट लेकर रख दूंगी।
वैन वैन शिपाई दोनों ही रेंचो और वैंग के पास पहुंच जाते हैं। वहां पर वैंग को पाँव पर चोट लगी होती है। शिपाई ये देखकर जल्दी से उसके पास बैठ जाता है और उसको देखने लगता है और कहता है कि अपने शूज उतार दो ताकि मैं तुम्हें अच्छे से देख सकूं कि कहाँ पर तुम्हें चोट आई है। मैं कहती है कि नहीं, मैंने नहीं उतारने, या तुम मुझसे प्रॉमिस करो कि मेरे अगले पाँव देख पाओगे क्योंकि मैं एक डांसर हूँ ना। शिबाई कहने लगता है कि कोई बात नहीं, तुम जैसी भी हो मुझे बहुत प्यारी लगती हो। ये सब बातें जब वैन वैन सुनती है तो वहां से रेंचू को लेकर चली जाती है। वो दोनों जब जा रहे होते हैं तो वैन वैन सोची होती है कि अभी तक रेंचू ने मुझे ये क्यों नहीं बताया कि वो अब्रॉड जा रहा है, क्या उसको लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन रखना इतना ही आसान लगता है। असल में ये बात वैन वैन को शिपाई ने बता दी थी कि वो अब्रॉड जा रहा है। ये सब सोच ही रही होती है तो रेंचू उसकी तरफ अपना हाथ कर देता है कि आजो चले। इधर शिपाई जिसने वैंग को कार में बिठाया होता है उसको देख रहा होता है और कहने लगता है कि तुम्हारे साथ मैं सब कुछ वापस से ठीक करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम मेरी दोबारा से जीएफ बन जाओ। पहले मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया है, तुम्हारा डांस करने का दिल नहीं था, फिर भी मैंने तुमसे ब्रेकअप करके तुम्हें डांस करने का बोला। वैंग तो वैसे ही खुश हो जाती है उसकी ये सब बातें सुनकर और उससे खड़े होने को कहती है और साथ ही खड़े होकर हक कर लेती है। इतने में वहां पर रेंचो और वैन वैन आ जाते हैं। उन्हें देखकर वैंग कहने लगते हैं कि मैं अब ऑफिशियली अनाउंस कर रही हूँ कि हम दोबारा से इकट्ठे हो गए हैं और देखो तो वैन वैन के सीनियर की जीएफ हूँ, तो अब तुम लोग को मेरी थोड़ी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। वो दोनों उसे कॉन्ग्रेचुलेशंस कहते हैं। फिर रेंचो वैन वैन को एक जगह पर लेकर आया होता है, साथ ही शिबाई और वैंग आए होते हैं। रेंचो वैन वैन को वहां से लेकर चला जाता है अंदर। अंदर जाकर वैन वैन एक जगह पर खड़ी होती है और एक आवाज से डर जाती है। फिर रेंचो उसके पास आता है, आकर उससे बातें वगैरह करने लगता है और साथ में उसे ये भी बताता है कि मैं एक साल के लिए अब्रॉड जा रहा हूँ, अब हमें लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन में ही रहना होगा। मैं मैं कहती है कि अगर तुम जाना चाहते हो तो मैं तुम्हें सपोर्ट करूंगी। ये सब सीन वैंग भी रिकॉर्ड कर रही होती है और कहने लगती है कि ये थोड़ा ऊंचा नहीं बोल सकते थे जो ये बातें कर रहे थे। शिपाई कहता है कि अगर तुम ऊंचा सुनना चाहती हो तो मेरे पास भी बात है, मैं तुम्हें ऊंचा सुना देता हूँ। वैंग तो खुश हो जाती है और यहीं पर हमारी एपिसोड भी खत्म हो जाती है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।